अगला क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर। नीचे दिए गए चित्र में एंगल ए बी सी बराबर ए डी ई है तो हमें x का मान निकालना। बहुत सिंपल है यार, एंगल ए बी सी बराबर दिया है एंगल ए डी ई, ये आपके पास दिया है। अच्छा, जब यह कोण इसके बराबर है तो यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, लिख सकते हैं डी ई समांतर हो जाएगा बी सी, क्योंकि ये संगत कोण के युग्म है, अगर ये बराबर हो रहे हैं तो यह समांतर होता है। संगत कोण के प्रतिलोम से, संगत कोण के प्रतिलोम से यह समांतर होगा। जब समांतर हो गया तो यहाँ पे हम लोग अनुपात नहीं ले सकते हैं, ए डी बटा में डी बी बराबर ए ई बटा में ई सी हो जाएगा थेल्स प्रमेय से, थेल्स प्रमेय से। चलिए, तो ए डी का वैल्यू है एक्स प्लस सेवन और बी डी डी बी का वैल्यू है एक्स माइनस एट। चलिए, ए ई का वैल्यू क्या होगा, तो टोटल एक्स प्लस थ्री है और यहाँ टू है, तो इसको इसमें से घटा दो, एक्स प्लस वन और ई सी का वैल्यू आपका टू है। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पे, तो इसमें इससे करेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का आठ एक्स माइनस का आठ, और इसमें इससे करेंगे तो हो जाएगा दो एक्स प्लस में चौदह, एक्स स्क्वायर माइनस का सात एक्स माइनस का आठ, इस इन दोनों को भी इधर लाते हैं, माइनस का दो एक्स माइनस का चौदह बराबर में जीरो, यानी कि हो जाएगा यहाँ से एक्स स्क्वायर माइनस का नौ एक्स और माइनस का कितना हो जाएगा, ये दोनों जुड़ेगा तो, तो यहाँ पे आपका बाईस हो जाएगा बराबर में जीरो। तो एक्स स्क्वायर माइनस का ग्यारह एक्स और प्लस का दो एक्स माइनस का बाईस बराबर जीरो। एक्स कॉमन कर लो, एक्स माइनस ग्यारह बचेगा, यहाँ पे दो कॉमन कर लो, एक्स माइनस ग्यारह, दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया, एक्स माइनस ग्यारह को कॉमन कर लो और एक्स प्लस दो बराबर जीरो। तो यह अलग अलग करेंगे तो एक्स माइनस ग्यारह बराबर जीरो, एक्स प्लस दो बराबर जीरो, तो एक्स बराबर यहाँ से ग्यारह आ जाएगा, यहाँ से एक्स बराबर माइनस का दो होगा, समझ रहे हैं ना। लेकिन हम लोग यहाँ एक्स बराबर माइनस दो नहीं ले सकते हैं, एक्स बराबर सिर्फ ग्यारह लेंगे। माइनस दो क्यों नहीं ले सकते हैं, क्योंकि एक्स बराबर माइनस दो पर, पर आपका जो यहाँ पे देखो फिगर में आपका जो डी बी होगा, डी बी क्या है, एक्स माइनस एट है ना, तो D B, D B x minus eight है, अगर इसको रखा जाएगा तो माइनस टू माइनस एट जो है माइनस दस होगा, जो कि संभव नहीं है, संभव नहीं है। संभव इसलिए नहीं है क्यों, क्योंकि किसी भी भुजा की लंबाई जो होगी उसका कुछ तो होगा यार, माइनस में तो थोड़े होगा। चलिए, तो यह संभव नहीं है, इसलिए x बराबर ग्यारह होगा, माइनस दो छोड़ देंगे, समझ गए। चलिए चलिए अगला।